हेलो फ्रेंड्स, कभी कभी मॉर्निंग में टिफिन बनाने में देर हो जाए तो आप इस recipe को ज़रूर से ट्राई करें। 5 मिनट में recipe बनकर तैयार हो जाती है और Tasty, इजी और साथ में है ये बहुत ज़्यादा हेल्दी, एकदम चुटकियों में बनने वाली recipe. तो देर ना करते हुए recipe स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में 1 कप गेहूं का आटा लेंगे। आटा हमें छान कर लेना है और 3 चम्मच साथ में सूजी के लेंगे। सूजी डालने से नाश्ते में हल्का सा क्रंचीपन आएगा जो टेस्ट को 4 गुना बढ़ाएगा। तो दोनों चीज़ों को पहले एक बार हम सूखा ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद इसमें बारी है पानी डालने की। तो हमने यहाँ पर 1 कप पानी लिया है, पर अभी 1 कप पूरा नहीं डाला है, थोड़ा डाला है और उसके बाद इसे मिक्स कर देंगे। इसके अंदर बिल्कुल भी गुठलियाँ या लम्स नहीं रहनी चाहिए, तो इस तरह से हमें इसको मिक्स देना है यहाँ पर। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमने इसको यहाँ पर फेंट लिया है और ये मिक्सचर बनकर हमारा रेडी है। तो 1 कप से थोड़ा कम पानी हमारा इसमें बचा है, बाकी पानी हमारा लग चुका है। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे चढ़ाएंगे एक तड़का पैन, उसमें डाला है हमने 2 चम्मच तेल, साथ में डाली आधी चम्मच यहाँ पर काली सरसों और आधी चम्मच ही डालेंगे जीरा। दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से चटक जाएं। उसके बाद एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कट कर कर डाला है, 2 हरी मिर्ची डाली है बारीक कट कर कर। अगर आप मिर्ची तेज़ नहीं खाते हैं तो आप मिर्ची की मात्रा कम भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से बैलेंस कर लें। अब प्याज को हम यहाँ पर हल्का भुनेंगे, ज़्यादा नहीं, सिर्फ हल्का भुनेंगे जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। प्याज और मिर्च हमारे अच्छे से यहाँ पर भुन चुकी है। अब इसके बाद हम यहाँ पर अपने घर में रखी हुई कोई भी वेजेस ऐड कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर 1 कटोरी भरकर गाजर ली है। आपके पास कोई भी सीजनल सब्जी हो जिसमें शिमला मिर्ची, पत्ता गोभी या फूल गोभी हो, आप वो भी ऐड कर सकते हैं। और साथ में डाला है आधा टमाटर बारीक कट कर कर। टमाटर से हल्का सा खट्टापन आएगा। अगर टमाटर ना हो तो आप यहाँ पर 1 चुटकी अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं नमक के साथ में। तो टेस्ट अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर नमक डाल दिया है, क्योंकि नमक हमने अभी आटे के बैटर में नहीं डाला है, हम सीधा इसको सब्जी में ही मिक्स कर रहे हैं। तो ये मिक्सचर बनकर रेडी है। गैस कर देंगे बंद और इसे थोड़ा सा ठंडा करने के बाद आटे और सूजी के बैटर में हम इसको मिक्स कर देंगे। तो चलिए पहले इस मिक्सचर को हम इसमें डाल देते हैं। और हाँ, गरम गरम बिल्कुल ना ऐड करें, हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद ही ऐड करें। बस इस तरीके से इसको मिक्स दे देंगे। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि जो हमारा बैटर है अभी थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है रखे रखे, तो इसमें हल्का सा पानी डाल देंगे जो बचा हुआ है उसमें से। अब थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे, अगर है तो डाल दें, स्वाद इससे बहुत अच्छा आएगा। और बैटर को दोबारा से अच्छे से मिक्स दे देंगे। चलिए बैटर बनकर हमारा रेडी है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख ही लीजिए। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर सेम वही तड़का पैन लिया है मैंने और 2 चम्मच बैटर भरकर हम इसमें फैला देंगे। आप यहाँ पर बड़ा पैन या फिर तवा भी ले सकते हैं या फिर छोटे वाला तड़का पैन भी ले सकते हैं। और इसको ढककर हम लो फ्लेम पर आधा मिनट के लिए एक साइड से पकने देंगे और फिर ऊपर से हल्का सा तेल डालकर दूसरी साइड से भी पलट देंगे, जिससे कि ये अच्छे से सिक जाए और क्रंची हो जाए।
तेल की मात्रा अगर आप इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप बिना तेल के भी इसको नॉन स्टिक पे बना सकते हैं। और ये देखिए दोनों साइड से अच्छे से सेकते हुए पहला नाश्ता बनकर हमारा रेडी है। कम समय में ज़बरदस्त नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो जाता है झटपट। तो मैं यहाँ पर आपको एक बार से और बनाकर दिखा देती हूँ। बैटर लेंगे, 2 चम्मच बीच में सेंटर में रखकर हल्का सा फैलाएंगे, ज़्यादा फैलाने की ज़रूरत नहीं है। हल्का सा तेल डाल देंगे जिससे ये थोड़ा सा क्रिस्प हो जाए और आधा मिनट के लिए इसको ढकने के बाद छोड़ देंगे और आधा मिनट में ये अच्छे से एक साइड से पक जाएगा। ऊपर से भी देखने से पता लग रहा है, बस हल्का सा तेल डाल के इसको पलटी दे देंगे और दोनों साइड से सेकते हुए नाश्ते को प्रिपेयर कर लेंगे। इस नाश्ते की खासियत ये है, कम समय में बनता है, घर के सामान से और बिना टूटे फूटे। रोज के वही पूरी कचौरी पराठों से अगर आप परेशान हैं तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक छोटा सा कमेंट, छोटा सा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.